So hello friends, welcome back to JavaScript course. और आज हम जानने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट और एक बहुत ही क्रूशियल कंसेप्ट जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का एक कोर पार्ट होता है, और वो है Data Types. Data Types को समझेंगे कि Data Types क्या है, कैसे काम करता है, कैसे उसके प्रिंसिपल्स काम करते हैं, तो इसलिए बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल और इम्पॉर्टेंट और बहुत ही मज़ेदार कॉन्सेप्ट है। सो चलिए इसे समझते हैं। आई होप कि आप सबको ये JavaScript सीरीज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा होगा। हार्टली रिक्वेस्ट करूंगा आप सबसे कि प्लीज़ आप इसे अपने लिंक्डइन पे या कॉलेजेस ग्रुप में शेयर कर सकते हैं तो शेयर कीजिए, ताकि उन्हें भी ये सीरीज़ का ज़्यादा बेनिफिशियल मिल सके और वो भी कुछ अपने स्किल्स को डेवलप कर सके। सो चलिए स्टार्ट करते हैं, व्हाट इज़ Data Types. तो चलिए इसे पहले डेफिनेशन से समझते हैं कि Data Type होता क्या है। A particular kind of data item which is defined in a value to a variable. इसे अगर हिंदी भाषा में सिंपल डेफिनेशन को अगर मुझे समझना है तो वो ये होगा कि जो भी डेटा हम हमारे वेरिएबल्स में डिफाइन करते हैं वो डेटा कौन सी टाइप का होता है उसे कहते हैं Data Type. एग्जाम्पल हमारे सामने है नीचे, जैसे कि Variable एफ नेम के अंदर मैंने कुछ बंच ऑफ लेटर्स डिफाइंड किए, तो जो बंच ऑफ लेटर्स है जैसे कि D A R S H N Darshan और डबल इन्वर्टेड कॉमा में, तो ये टाइप के डेटा को हम लोग कहते हैं स्ट्रिंग डेटा। मतलब इसमें बंच ऑफ लेटर्स है जो हम लोग ने वेरिएबल्स के अंदर असाइन किया हुआ है। अगर किसी Variable के अंदर हम सिंपल न्यूमेरिक डेटा असाइन करते हैं तो उसे हम कहते हैं नंबर। अगर किसी Variable के अंदर हम लोग ट्रू या फिर फॉल्स ऐसा टाइप का डेटा असाइन करते हैं तो उसे हम कहते हैं बुलियन वैल्यू। और जब कभी मल्टीपल बंच ऑफ अगर डेटा को हम किसी Variable में असाइन करते हैं डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर तो वो होता है एरे। ये थोड़ा सा एडवांस बेसिस का कंसेप्ट है तो इसको हम डिटेल में जानेंगे, पर अभी एक एग्जांपल समझिए कि डेटा होता क्या है, Data Type होता क्या है। तो Data Type in simply in simple words, जो भी टाइप आपका डेटा आप अपने Variable में स्टोर कर रहे हैं उसे हम कहते हैं Data Type. ठीक है, अब Data Types JavaScript में दो टाइप्स के होते हैं, तो वो दो टाइप्स को हम अभी जानेंगे। तो Data Types यहाँ पर JavaScript में दो टाइप के हैं, एक होता है Primitive Datatype और सेकंड है non primitive Datatype. Primitive Datatype को हम लोग कहते हैं simple value based Data Type, जिसमें हम लोग डायरेक्टली हमारे वेरिएबल्स में डायरेक्ट वेरिए डायरेक्ट वैल्यू हम उसे असाइन कर रहे हैं, डायरेक्टली वैल्यू होगा। जैसे कि हम लोग ने पिछले वाले एग्जांपल में ही हम लोग ने देखा कि यहाँ पर हम लोग ने जो दर्शन करके जो वैल्यू है वो डायरेक्टली एफ नेम में हम लोग ने डाल दिया, मतलब एफ नेम को हम लोग अलॉट कर दिया। सेम गोज टू 24, 24 को भी डायरेक्टली हम लोग ने अलॉट किया एज के अंदर Variable में, ट्रू को भी हम लोग ने डायरेक्टली अलॉट किया इस कोडर के अंदर। पर जो दूसरा वाला टाइप है, जो एरे वाला टाइप है, इसके अंदर हम लोग कार्स के अंदर मल्टीपल मल्टीपल डेटा अलॉट कर रहे हैं। और जब हम मल्टीपल डेटा अलॉट करते हैं तो मल्टीपल डेटा मल्टीपल वैल्यू से होके इंटीग्रेट होता है। तो इसे हम लोग कहते हैं ऑब्जेक्ट टाइप में। अभी इसका हम लोग सीखेंगे, पर ये मैंने आपको एक एग्जांपल बताया। तो Primitive Datatype का एग्जाम्पल है वो टॉप थ्री, एफ नेम, एज और इस कोडर। इसके अंदर हम लोग डायरेक्ट वैल्यू असाइन कर रहे हैं, इसलिए ये Primitive Datatypes का एग्जाम्पल है। और नॉन प्रिमिटिव्स में हम कहते हैं रेफर बेस्ड Data Types. इसके अंदर हम किसी भी वैल्यू को असाइन करते हैं in a basis of reference. यानी अगर मुझे एग्जाम्पल किसी एक्स वैल्यू को मुझे किसी Variable में से निकालना है तो मुझे पहले उसको किसी का रेफरेंस देना होगा और तब जाके वो वाला वैल्यू हमें मिलेगा। अभी ये वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अपर लेवल में जाएगा तो इसलिए आपको वो समझेगा नहीं, पर जैसे ही हम लोग इसके कॉन्सेप्ट पे आएंगे एरेज के, डिक्शनरीज के, तो उस समय आपको समझेगा कि नॉन Primitive Datatypes में कैसे रेफरेंस काम करता है। तो अभी हाल के लिए बस इतना समझिए कि डेटा टाइप दो टाइप के होता है, प्रिमिटिव और नॉन प्रिमिटिव। प्रिमिटिव के अंदर string, number, boolean, number, undefined, null, ये सारे आते हैं। और नॉन प्रिमिटिव्स में एरे, डिक्शनरी और एक और कॉन्सेप्ट है सिंबल, वो भी आता है। तो उसे भी हम जानेंगे और इसे भी हम जानेंगे। तो अभी हम डायरेक्टली Practical करेंगे Primitive Datatypes का। ये वाला जो वीडियो है हम लोग डेडिकेटली प्रिमिटिव्स पे बना रहे हैं, नॉन प्रिमिटिव्स पे डेडिकेट वीडियो आएगा और सिंपली और भी ज़्यादा डेडिकेटेड वीडियो आएगी जब हम और डीप डाउन कंसेप्ट में जाएंगे, जैसे कि एरे के, डिक्शनरीज के और भी। तो अभी बेसिक तौर पे हम लोग समझते हैं कि Primitive Datatypes कैसे। तो अब चलते हैं डायरेक्टली हमारे Practical डैशबोर्ड में VS Code के अंदर और वहाँ वहाँ पर उसे प्रैक्टिकली सीखेंगे। ये हो गया theory part. So let's get started through practical. So अब हम आ गए हमारे Practical डैशबोर्ड VS Code के अंदर, जहाँ पर हम अभी इसे प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं कि कैसे Data Types काम करता है और कैसे हम इसे क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक न्यू फाइल बना लेंगे। तो यहाँ पर ही हम लोग एक, मैं यहाँ पर न्यू फाइल का ऑप्शन क्रिएट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर न्यू फाइल करूँगा और ये डेटा टाइप, ठीक है। अगर मैं स्टार्टिंग में इसे कह देता हूँ कि JS Data Types, तो डॉट जे एस, क्योंकि ये हम लोग डायरेक्टली रन करने वाले हैं इसे लोकल मशीन में, क्योंकि इसके पहले मैंने आपको सिखाया था कि कैसे हम इसे नोड जे एस की मदद से जो हमने सेटअप किया था उसे कैसे इसमें रन करना है वो डायरेक्टली करेंगे। तो इसलिए मैंने अभी डायरेक्टली, मैंने जैसे बताया था कि अभी हम इसे लोकल मशीन में ही रन करेंगे, उसे एच टी एम एल ब्राउज़र के थ्रू रन नहीं करेंगे। तो ये हो गया हमारा सेटअप। तो अगर मैं पहले सबसे पहले Variable को डिक्लेयर करता हूँ, जैसे कि मैंने एफ नेम डिक्लेयर किया। अभी एफ नेम के अंदर अगर मैं बंच ऑफ लेटर्स डालता हूँ, जैसे कि मैंने एक एग्जांपल में भी आपको उसमें बताया था, तो मैं बंच ऑफ लेटर्स में जैसे कि एग्जांपल डाल रहा हूँ रोहित, तो अगर मैं ये डिफाइन कर रहा हूँ तो मतलब यहाँ पर मैं डिफाइन कर रहा हूँ बंच ऑफ लेटर्स, यानी ये टाइप हुआ स्ट्रिंग का। तो अगर मुझे इसको प्रिंट करना है तो ये बंच ऑफ लेटर्स को मुझे प्रिंट करना है, तो कैसे करूँगा मैं, कंसोल डॉट लॉग और उसके बाद में हमारा आ जाएगा उसका नाम, Variable का नाम जिसे हमें प्रिंट करना है। ठीक है, ये हो गया सिंपल स्ट्रिंग का जो भी डेटा अभी हम लोग प्रिंट करना चाहते हैं। तो हम इसे डायरेक्टली अभी रन करेंगे हमारे टर्मिनल्स के अंदर, वो भी हमारे लोकल मशीन में जो हम लोग ने पहले सेटअप किया था। अगर आपने वो सेटअप वाला वीडियो नहीं देखा तो आप प्लीज़ उसे देखिए कि हमने कैसे लोकल मशीन के अंदर हमारे टर्मिनल में नोड जेएस की मदद से हमारा डायरेक्टली सेटअप किया है JavaScript का रन इंजन, जो हमारे सीधा वी एस कोड में ही उसे रन करेगा। तो प्लीज़ उसे चेकआउट कीजिए, तभी आपको ये समझेगा। तो अब बस हमें डायरेक्टली इसे रन करना है। तो अगर आपके इसमें टर्मिनल ओपन नहीं है तो आप यहाँ पे व्यू में जाके यहाँ पे टर्मिनल को ओपन कर सकते हैं और इसे डायरेक्टली रन करना है हमें। तो चलिए अभी इसे डायरेक्टली रन करते हैं। अभी एक बात ध्यान रखिए कि अभी एज पर ई एस सिक्स और नोड जे एस के अंदर सेमी कॉलन का वैल्यू है भी और नहीं भी, ऐसा भी समझ सकते हैं। मतलब ऐसा समझिए, अगर आप सेमी कॉलन नहीं भी डालेंगे तो भी उसे वो एग्जीक्यूट करेगा, उसमें आपको कोई एरर नहीं देगा। और सेमी कॉलन डालेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं डालेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है एज पर ई एस सिक्स का जो नया वर्जन का जो हमारा डॉक्यूमेंटेशन आया था JavaScript में उसके मुताबिक। इसका एक एग्जांपल भी हम अभी देख लेते हैं। जैसे कि मैं अभी इसे रन करता हूँ, तो अभी मैं रन कर रहा हूँ इसे, तो अभी इसका फाइल नेम अभी हम मैं रन कर रहा हूँ सेमी कॉलन के साथ में, ठीक है। तो सेमी कॉलन के साथ में हम इसे रन करते हैं तो देखेंगे आउटपुट आता है कि नहीं, और सेमी कॉलन निकालने के बाद भी हम चेक करेंगे कि इसका आउटपुट आता है या नहीं, ठीक है। तो देखिए हमारा आउटपुट यहाँ पर आ गया है, ये हमने सेमी कॉलन डाल के किया है। अभी एग्जाम्पल ट्राई करते हैं विदाउट सेमी कॉलन। तो मैं इसको सेमी कॉलन निकाल रहा हूँ। ये आपको अभी हम कर रहे हैं Data Type में, पर ये आपको एज अ बेसिक पता होना चाहिए कि कैसे इसमें काम करता है, क्योंकि JavaScript कैसे काम कर रहा है अभी एज पर न्यू स्टैंडर्ड्स में, इसीलिए मैं आपको एक अवेयर के लिए बता रहा हूँ। अभी मैंने यहाँ पर सेमी कॉलन निकाल दिया और इसे फाइल को सेव भी कर दिया हूँ। अब लेट्स टेस्ट. तो यहाँ पर देखिए तो भी वो आया है, यहाँ पर रोहित उसको प्रिंट किया है उसने विदाउट सेमी कॉलन में, उसने कोई एरर नहीं दिया है। तो प्लीज़ इसे भी ध्यान रखिए, अपने स्टैंडर्ड्स में रखिए कि it's not compulsory now to put any kind of semicolon in at the end of that particular statement. तो ये ध्यान रखिए कि ये एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर हमारा स्टार्ट करते हैं, जो भी हम अभी मेन सीखने के लिए आए थे वो था Data Types. तो ये हमने डिक्लेयर किया है यहाँ पर, मुझे आदत सेमीकोलन डालने की है इसलिए मैं उसके साथ ही गो थ्रू करूँगा। उसके बाद में रोहित हुआ जो हमने स्ट्रिंग में वैल्यू डिक्लेयर किया था एफ नेम के अंदर। अभी मैं डिक्लेयर करता हूँ, समझ लीजिए कोई भी तरह का न्यूमेरिक वैल्यू, तो मैं डिक्लेयर कर रहा हूँ यहाँ पर मार्क्स, किसी भी इसका मार्क्स, तो मार्क्स डिक्लेयर कर रहा हूँ मैं यहाँ पर न्यूमेरिक वैल्यू डिक्लेयर करूँगा, हो गया। उसके बाद में मैं ट्राई करूँगा बूलियन वैल्यू, तो बूलियन वैल्यू इस ट्रू या फिर इस करेक्ट। पर अभी यहाँ पर देखिए मैंने C स्मॉल लिखा, C हमेशा कैपिटल आएगा। क्यों? क्योंकि ये फॉलो करता है जो स्टेटमेंट मैंने आपको Variable सिखाते हुए बताया था कि ये फॉलो करता है कैमल केस वाले फॉर्मेट को, जिसके अंदर फर्स्ट स्मॉल पर उसके बाद से जो भी है ये कोड स्टैंडर्ड है और कोड स्टैंडर्ड को हमें फॉलो करना चाहिए, जिससे हमारा डॉक्यूमेंटेशन और हमारे कोड लिखने का फॉर्मेट है वो भी as per as per rules and regulations हो या फिर एज पर डॉक्यूमेंटेशन हो, जिससे आपका एक प्रोफिशिएंसी बढ़ता है as a coder perfect as a coder performance basis में। तो ध्यान रखिए, कोडर कोडर आप, आप अपने आप को एज अ सॉफ्टवेयर डेवलपर समझते हैं या फिर सॉफ्टवेयर डेवलपर कहते हैं तो उस स्टैंडर्ड्स में आपको ढलना होगा, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. तो इस करेक्ट मैंने just as a Boolean के टेस्टिंग के लिए मैंने किया, तो मैं इसे वैल्यू असाइन करता हूँ ट्रू। अब मैं ये सबको मतलब कह सकते हैं कि अब ये सबको मुझे प्रिंट करवाना है, तो मैं इसे प्रिंट करवा रहा हूँ एफ नेम कॉमा, अभी मैं यहाँ पर मार्क्स को प्रिंट कराना चाहता हूँ, मार्क्स को मैंने प्रिंट किया। फिर इस करेक्ट इसको भी मैं प्रिंट कराना चाहता हूँ और यहाँ पर क्लोज स्टेटमेंट डाल दिया है और ये सेव एंड लेट्स टेस्ट। तो यहाँ पर देखिए ये चारों, ये जो तीनों वैल्यू हम लोगों ने असाइन किए थे वो यहाँ पर प्रिंट हो रहे हैं। तो यहाँ तक के तो बहुत सिंपल था कि इधर हम लोग ने डायरेक्टली असाइन किया है। जस्ट रिकैप कर देता हूँ आपके लिए कि यहाँ पर हम लोग ने एफ नेम के Variable में रोहित डिक्लेयर किया है जो एक स्ट्रिंग टाइप का Datatype है, जहाँ पर हम लोग ने मार्क्स के अंदर 45 का जो रोल आउट किया है, असाइन किया है वैल्यू जो न्यूमेरिक फॉर्म में है। इस करेक्ट के अंदर हम लोग ने ट्रू वाला वैल्यू असाइन किया है जो एक बुलियन टाइप में है। पर और भी दूसरे टाइप्स के Data Types है जो थोड़े से ट्रिकी है इन टर्म्स ऑफ समझने में, तो वो कौन से है उसे भी हम थोड़ा सा जानते हैं। ये तो बहुत सिंपल था, डायरेक्टली वैल्यू असाइंड हुआ है इसलिए। पर एक जो दूसरे टाइप का Datatype है और वो है अनडिफाइंड। अनडिफाइंड क्या होता है इसे एक समझते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर वैल्यू एक क्रिएट किया है, एक Variable डिक्लेयर किया है टेस्ट फोर का, पर मैं यहाँ पर उसे कोई वैल्यू असाइन नहीं कर रहा हूँ, बस मैंने Variable डिक्लेयर करके छोड़ दिया है और मैं इस Variable को फ्यूचर में यूज़ करूँगा। तो फ्यूचर में जो यूज़ करना चाहता हूँ वो वाले टाइप के जब हम वेरिएबल्स डिक्लेयर करते हैं पर उनमें कोई वैल्यू असाइन नहीं करते, तो इन टाइप के Data Types में हम इन्हें कहते हैं अनडिफाइंड। अब इसे अनडिफाइंड क्यों कहा, इसे एक इंटरनल कंसेप्ट में समझते हैं कि समझ लीजिए आपके पास में एक मेमोरी है और मेमोरी के अंदर आपने वो मेमोरी को बुक कर लिया और मेमोरी को नाम भी दे दिया, पर आपने उस मेमोरी के अंदर कोई स्पेस में कोई वैल्यू असाइन नहीं किया, इसलिए इस तरह की चीज़ों को हम कहते हैं अनडिफाइंड, कि वो डिफाइंड नहीं है अभी तक, उसके अंदर वैल्यू अनडिफाइंड है, इसलिए वो अनडिफाइंड का एक Datatype है। अब ये कैसे पता चलेगा कि ये कौन से तरह के Datatype है, तो वैसे इसके लिए JavaScript में एक प्रीडिफाइंड फंक्शंस है, तो वो हम जानते हैं। तो कंसोल डॉट लॉग डाल के हमें जस्ट टाइप करना है टाइप ऑफ।
टाइप ऑफ डालेंगे और उसके बाद में वो वेरिएबल नेम डालेंगे हम, तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा कि वो कौन से तरह का Datatype है। जैसे इसे एग्जांपल से हम यहाँ पर रन करते हैं, तो यहाँ पर मैं रन करता हूँ इसे टाइप ऑफ एफ नेम को। अगर मैं अभी टेस्ट करूँ कि एफ नेम में कौन से तरह का डेटा स्टोर हुआ है, तो यहाँ पर डालेंगे तो यहाँ पर हमें आउटपुट आ गया स्ट्रिंग का, मतलब यहाँ पर जो डेटा एफ नेम में स्टोर हुआ है वो स्ट्रिंग टाइप का स्टोर हुआ है। तो वैसे ही अगर मैं डालूँ कि मेरे टेस्ट फोर कौन से टाइप का Datatype है, टेस्ट फोर के अंदर कौन से टाइप का वैल्यू है, तो वो आएगा यहाँ पर टेस्ट फोर, और मैं यहाँ पे उसे सेव करता हूँ। अब यहाँ पर जो आएगा आउटपुट वो बहुत इंटरेस्टिंग है और वो आएगा अनडिफाइंड, क्योंकि उसके अंदर कोई भी तरह का वैल्यू डिफाइंड नहीं है, इसलिए एक अनडिफाइंड है। ये हमेशा क्यों क्रिएट करते हैं या फिर ऐसा चीज़ों को क्यों बनाते हैं, तो इसे हम फ्यूचर में यूज़ करने के लिए बनाते हैं। अगर आप बहुत ऐसे बड़े-बड़े प्रोग्राम्स लिख रहे हो एज ए सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में, और ये बड़े सॉफ्टवेयर्स बनाने के लिए या फिर कोई भी तरह के वेब ऐप बनाने के लिए, तो कुछ चीज़ें आप स्टोर करते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, तो वो इस तरीके से काउंट होते हैं। अब यहाँ पर एक और जो Datatype बहुत ही ज़्यादा थोड़ा सा ट्रिकी वे में यूज होता है वो है नल। एग्जाम्पल से समझते हैं। और नल एक अपने आप में समझ लीजिए स्टैंड अलोन वैल्यू है किसी भी एम्प्टीनेस को डिफाइन करने के लिए। आई रिपीट, नल एक अपने आप में स्टैंड अलोन वैल्यू है एम्प्टी को रिप्रेजेंट करने के लिए। जैसे कि हम कह सकते हैं ना कि हमारे आसपास एक कमरे के अंदर आसपास में खाली है, पर तो भी उसमें कुछ गैस पार्टिकल्स हैं, तो वो हम क्या बोलते हैं कि वो खाली है क्या, पर एट दी एंड उसमें कुछ ना कुछ चीज़ें हैं स्टोर हुई है, पर वो अलग तरह का मटेरियल है, अलग तरह का कोई आइटम है, या फिर कह सकते हैं कोई अलग तरह का एलिमेंट है जो उस रूम में स्टोर हुआ है या फिर उस बॉक्स में स्टोर हुआ। तो सेम वैसे ही कंसेप्ट यहाँ पर भी आता है कि जब भी हम कोई वैल्यू डिफाइन कर रहे हैं, टेस्ट वाला अगर मैं वेरिएबल डिक्लेयर कर रहा हूँ, पर अभी हाल के लिए मैं उसमें कोई वैल्यू नहीं डाल रहा हूँ, पर मैं उसे कोई खाली भी नहीं छोड़ना चाहता मेमोरी स्पेस को, तो मैं वहाँ पर एम्प्टीनेस को डिफाइन करने के लिए मैं यहाँ पर नल डिफाइन करता हूँ। तो इसलिए मैंने कहा कि नल एक अपने आप में वैल्यू है, स्टैंड अलोन वैल्यू है एम्प्टीनेस के लिए या फिर एम्प्टी के लिए इन JavaScript टर्म्स। अब इन दोनों में क्या फ़र्क है, टेस्ट फोर जो अनडिफाइंड वाला है और टेस्ट फाइव। टेस्ट फोर के अंदर हम वैल्यू ही नहीं असाइन कर रहे हैं, वो पूरी तरीके से खाली है, सिर्फ हमने मेमोरी अलोकेट किया है उस वेरिएबल को टेस्ट फोर नाम से। पर टेस्ट फाइव में मेमोरी भी अलोकेट हुआ है और उसमें एक वैल्यू भी गई है, पर वो वैल्यू एम्प्टी वैल्यू है, इसलिए उसे हमने नल डिफाइन। इसको भी हम अगर हम लोग टाइप फोर से कंसोल डाल के इसे अगर समझेंगे तो यहाँ पर आपको समझेगा। अब मैं यहाँ पर लिख देता हूँ टाइप फाइव, क्योंकि मुझे इसका जानना है कि उसका वैल्यू क्या है। अगर Datatype में वैल्यू अगर हमें जानना होता है तो हमने टाइप ऑफ का यूज़ करके फंक्शंस में जानते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसको मैं अभी हाल के लिए कमेंट कर देता हूँ।
ठीक है, क्योंकि वो दो बार दोनों आ रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे अभी आया इसका ऑब्जेक्ट। अब ये क्यों आया ऑब्जेक्ट, इसके अंदर नल क्यों नहीं आया? क्योंकि ये एक ऑब्जेक्ट फॉर्म में चीज़ें स्टोर कर रहा है। अभी ये थोड़ा सा हायर स्टैंडर्ड में है, पर इसको अभी अभी हम नहीं जानेंगे, इसको हम फ्यूचर वाले जो हमारे एरेज, ऑब्जेक्ट्स और रेफरेंस वाला जो मैंने नॉन Primitive Data Types का एग्जांपल मैं आपको बताया था, वो यहाँ पर अप्लाइड होता है। वो कंसेप्ट की यहाँ पर कुछ चीज़ें अंश आती है, इसलिए यहाँ पर इसका एक यूनिक वे में आउटपुट आया, वो आया है ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो इसे भी हम जानेंगे, क्यों जानेंगे उसका पूरा रीज़न आएगा आपको। पर अभी हाल के लिए बस सिंपल सा समझिए इन सिंपल इन सिंपल वर्ड्स कि नल हमेशा यूज्ड होता है, स्टैंड अलोन वैल्यू है एम्प्टी के लिए। तो यहाँ तक कि हम लोग ने सीखा पांच तरह के data types, string, numeric, boolean, undefined and null, जो एक स्टैंड अलोन वैल्यू है एम्प्टी के लिए। पर अब एक और जो इम्पोर्टेंट वाला डेटा टाइप जो हम अभी सीखेंगे वो है बिग इंट। इसको अलग तरीके से डिफाइन करते हैं। ये अलग तरीके से इसलिए है और इसका मोस्टली यूज़ इसलिए आया जब हम बहुत बड़े बड़े टाइप के डेटा को हम स्टोर करना चाहते हैं एफिशिएंटली हमारे मेमोरीज के अंदर। बहुत बड़े बड़े डेटा, बहुत बड़े डेटा जो मैं बता नहीं सकता कि वो आ, मतलब इन सिंपल वर्ड्स ऐसा समझ लीजिए two raise to power of fifty three या two raise to power of fifty three के ऊपर जो भी टाइप के डेटा होते हैं वो वाले डेटा बिग इंट के थ्रू भी सही होते हैं। ये एग्जाम्पल इनका एप्लीकेशन कैसे समझेंगे, तो इनका एप्लीकेशन हो सकता है वेब एप्लीकेशंस के अंदर जहाँ पर स्टॉक मार्केट वाले डेटा यूज्ड हो रहे हो या फिर बैंक अकाउंट्स के डेटा यूज्ड हो रहे हो, क्योंकि वहाँ पर जो फिगर्स होते हैं वो फिगर्स बहुत बड़े होते हैं, करोड़्स के अंदर होते हैं, थाउजेंड करोड़्स में, मल्टीपल करोड़्स में होते हैं। तो वो टाइप के डेटा जो स्टोर होते हैं वो बिग इंट की मदद से स्टोर होते हैं। तो इसे कैसे डिफाइन करते हैं इसे समझते हैं। तो मैं अभी हाल के लिए एक Variable डिफाइन करता हूँ, नम सिक्स समझ लीजिए, और उसके अंदर मैं वैल्यू स्टोर करूँगा, पर बिग इंट में वैल्यू स्टोर करूँगा। बिग इंट क्या है, तो वो कैसे होगा, तो पहले हमें यहाँ पर एक बिग इंट भी एक तरह से कह सकते हैं प्रीडिफाइंड फंक्शन है JavaScript के अंदर, और उसकी मदद से हम इसे स्टोर कर रहे हैं। इसलिए पहले हमें बिग इंट लिखना पड़ेगा और बिग इंट के अंदर यहाँ पर हमें वैल्यू बनाना पड़ेगा। अब यहाँ पर आप सजेशन में देख सकते हैं कि बिग इंट के अंदर जो वैल्यू होता है वो कोई भी तरह का हो सकता है, वो स्ट्रिंग हो सकता है, नंबर हो सकता है, बुलियन भी हो सकता है, पर कोई भी ऐसा डेटा जो बहुत ज़्यादा बड़ा हो, बहुत ज़्यादा बड़ा हो। एग्जाम्पल समझ लीजिए, one two three four five six seven eight nine, one two three four five six seven eight nine, one two three four five six, मतलब ये इतना बड़ा अगर डेटा होगा आपका तो वो वाला डेटा स्टोर होगा बिग इंट की मदद से आपके मेमोरी स्पेस में एफिशिएंटली। और इसलिए इन सारे जो बड़े इतने बड़े जो Data Types होते हैं इनको हम बिग इंट के थ्रू ही नोटिफाई करते हैं, इन्हें कोई नॉर्मल इंटीजर के थ्रू डिक्लेयर नहीं कर सकते, कर सकते हैं पर वो रिकमेंडेड नहीं है एज पर डॉक्यूमेंटेशन या फिर एज पर स्टैंडर्ड फॉर्मेट, क्योंकि उतना ज़्यादा अच्छी तरीके से मेमोरी एफिशिएंटली यूज़ नहीं होगा जो इसके मदद से होगा। इसलिए कुछ चीज़ें होती है जो नॉर्मल तरीके से भी कर सकते हैं, पर उन्हें उस तरीके से इसलिए किया जाता है ताकि वो और भी ज़्यादा मेमोरी एफिशिएंटली बने। कोड का इन सिंपल वर्ड्स आपको अगर मैं आपको एक सार बताऊँ तो कोड इसलिए बन रहा है या फिर फॉलो किया जाता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा memory optimise and speed optimise या फिर कह सकते हैं टाइम ऑप्टिमाइज में बने। किसी भी कॉम्प्लेक्सिटीज़ या फिर डेटा स्ट्रक्चर्स में बात होती है दो ही पर्पस की, या तो मेमोरी की और या तो टाइम की। आपका कोड कितना ज़्यादा मेमोरी एफिशिएंट है और कितना ज़्यादा टाइम एफिशिएंट है, ये दो ही पैरामीटर पे आपका कोड रन होता है। नहीं तो कोड लिखने के बहुत पैरामीटर है, आप कोई कोड कोई टास्क को पाँच लाइन में भी कर सकते हैं और कोई टास्क वही सेम टास्क को आप दस लाइन में भी कर सकते हैं, पर वो ऑप्टिमाइजेशन का मेथड आ जाता है। इसलिए हम लोग यहाँ पे बिग इंट का यूज़ करते हैं क्योंकि वो मेमोरी ऑप्टिमाइजेशन के लिए यूज़ होता है। कंसोल डॉट लॉग से अगर मैं इसका सेम अगर मैं आपको टाइप ऑफ करके बताना चाहूँ कि वो क्या आएगा उसका Data Type, तो टाइप ऑफ यहाँ पर सिंपल सी बात है, जब हम लोग ने डिक्लेयर ही उसे बिग इंट फॉर्मेट में किया है नम सिक्स को, तो वो जाहिर सी बात है कि उसका जो आउटपुट भी आएगा वो कुछ उस तरीके से ही आएगा। इसको मैं के लिए अभी कमेंट करता हूँ और यहाँ पर मैं तो यहाँ पर आपको दिखेगा बिग इंट फॉर्मेट के Data Type में ही आया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट Data Type है। तो यहाँ मैं आपको रिकैप कर देता हूँ जो हम लोग ने अभी तक सीखा, string, numeric, boolean, undefined, null, फिर यहाँ पर आता है बिग इंट, ठीक है। ये तो हो गए सिंपल Data Types, ये तो बहुत आसान था, पर, पर अब यहाँ से हम बताएंगे जो यहाँ तक तो हर कोई बताता है, पर अब जो बताऊंगा वो है स्पेशल केस। Data Types के अंदर भी स्पेशल केसेस होते हैं और ख़ास करके JavaScript में, क्योंकि इसमें कुछ लिमिटेशंस है, कुछ तरह के लिमिटेशंस है जो इसे अलग बनाती है। तो यहाँ पर मैं स्पेशल केस बता देता हूँ, ठीक है। अभी एक स्पेशल केस टेस्ट आउट करते हैं। Let S P one special case है, इसलिए मैंने Variable एस पी वन में दिया। अब अपने दिमाग में इसे थोड़ा सा ड्राई रन करिए जो Data Types के लिए आप सोच सकते हैं, और इसे ड्राई रन करके इसका आउटपुट प्रेडिक्ट करने का कोशिश कीजिए, ठीक है। तो मैं पहले इसे डिक्लेयर कर रहा हूँ सिक्सटीन प्लस, अब ये प्लस क्या करेगा, ये प्लस करेगा कॉन्कैटिनेट। अगर मैं सिक्सटीन प्लस फोर करूँ तो आपको क्या लगता है आउटपुट क्या आएगा?
आउटपुट सिंपल आएगा, वो उसे अरिथमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म करेगा। आउटपुट सिंपल आएगा, उसके अंदर वो अरिथमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म करेगा और उसे वो प्रिंट करेगा। इसे टेस्ट कर लेते हैं, इसको भी के लिए कमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर आउटपुट आया 16 प्लस 4 20। यस, सिंपल था, इजी था, पर इसमें स्पेशल क्या था? पर अब स्पेशल इसे हम बनाएंगे। अगर मैं यहाँ पर डाल दूँ स्ट्रिंग वैल्यू, स्ट्रिंग वैल्यू मैं यहाँ पर डाल देता हूँ रोहित, तो क्या लगता है आपको इसका आउटपुट क्या आएगा? तो इसका आउटपुट कुछ अलग तरीके से आएगा और वो आएगा 16 Rohit. Let's test it out. तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसका आउटपुट आया 16 रोहित। अब ऐसा क्यों हुआ ये, क्या लगता है आपको ऐसा क्यों हुआ ये, इसका आउटपुट अलग क्यों आया? तो इसका आउटपुट इसलिए अलग आया क्योंकि यहाँ पर जब वो अभी इसके अंदर पहले तो थोड़ा सा समझते हैं कि JavaScript इंजन जो रन करता है, एग्जीक्यूशन प्लेटफॉर्म यहाँ का रन कैसे करता है। तो वो रन करता है लेफ्ट टू राइट फॉर्मेट में, यानी वो लेफ्ट से राइट, लेफ्ट से राइट के फॉर्मेट में रन करता है। तो जब वो यहाँ पर इस लाइन पे आया तो उसने यहाँ पर पहले देखा न्यूमेरिक डेटा नॉर्मल, पर उसके बाद में उसने यहाँ पर अरिथमेटिक ऑपरेशन के बाद में यहाँ पर देखा स्ट्रिंग, तो उसने इस न्यूमेरिक डेटा को कन्वर्ट कर दिया स्ट्रिंग फॉर्मेट में, क्योंकि यहाँ पर उसे लगा कॉन्कैटिनेशन हो रहा है, इसलिए उसने न्यूमेरिक डेटा को कन्वर्ट किया स्ट्रिंग में और उसका आउटपुट दिया 16 रोहित। ठीक है, ये था इसके पीछे का कंसेप्ट। पर यहाँ पर एक और ट्विस्ट अब और देता हूँ मैं, इसके अंदर एक स्पेशल केस में एक और ट्विस्ट जनरेट करता हूँ आपके लिए। पर अगर मैं 16 प्लस 4 डालूँ और यहाँ पर मैं इसे डिक्लेयर करता हूँ sp2, ठीक है, और ये वाले को मैं अभी के लिए कमेंट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं प्रिंट करना चाहता हूँ यही वाला चीज़, पर sp2 को मैं प्रिंट करना चाहता हूँ। तो आपको क्या लगता है इसका आउटपुट क्या आएगा? अपने माइंड में इस थोड़ा सा ड्राई रन कीजिए और अपने दिमाग को थोड़ा सा यूज़ करिए कि कैसे इसका आउटपुट क्या जनरेट हो सकता है। तो इसका आउटपुट थोड़ा सा और यूनिक होगा। वो क्या होगा, लेट्स टेस्ट इट आउट. तो इसका आउटपुट होगा 20 रोहित। देखिए क्यों इसका आउटपुट 20 रोहित क्यों आया? तो इसका आउटपुट 20 रोहित इसलिए आया, एक बार एग्जीक्यूशन के प्लेटफॉर्म से समझते हैं। जब वो इस लाइन पे आया तो उसने अपने आप को एग्जीक्यूट किया, यहाँ पर उसे मिला 16 न्यूमेरिक डेटा नॉर्मल। उसके बाद में ऐसे वापस यहाँ पर आया, उसको वापस एक न्यूमेरिक डेटा मिला, तो उसे लगा यहाँ पर प्लस के बाद में प्लस देख के उसने न्यूमेरिक डेटा मिला, तो यानी यानी वो समझा कि ये अरिथमेटिक ऑपरेशन हो रहा है, तो उसने 16 प्लस 4 का वैल्यू असाइन हो गया, 16 प्लस 4 नॉर्मल 20। पर उसके बाद में उसने अरिथमेटिक के बाद प्लस के बाद में यहाँ पर देखा स्ट्रिंग, तो इसलिए उसने उस स्ट्रिंग वैल्यू को काउंट करके उसने जो पहले का जो न्यूमेरिक वैल्यू था उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट किया, जो इस केस में हुआ, और इसलिए यहाँ पर उसका आउटपुट आया ट्वेंटी रोहित। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वैल्यू अलग हो जाता है जब हम अलग करते हैं, अलग तरीके से करते हैं। तो ये अब ये स्पेशल केस मैं अभी क्यों बता रहा हूँ आपको, क्योंकि ऐसा बहुत सा केस आएगा फ्यूचर के बड़े बड़े सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट केस में या फिर वेब एप्लीकेशंस केस में, जहाँ पर ऐसे टाइप के कॉन्केटिनेशंस होते हैं। और जब ये ऐसे टाइप के कॉन्केटिनेशंस होते हैं तो ये सारे इश्यूज जो आपकी आउटपुट को वेरी कर सकते हैं उनको आपको ध्यान में रखना है। अब इसका एक और next level of special case, अभी तो मैं यहाँ पर न्यूमेरिक पहले ले रहा था और बाद में स्ट्रिंग ले रहा था, पर अगर मैं अभी स्ट्रिंग पहले लूँ, रोहित को मैं अगर अभी हाल के लिए पहले दूँ और बाद में मैं अपने न्यूमेरिक डेटा को लूँ, तो उसका आउटपुट क्या आ सकता है, आप इसे भी अपने दिमाग में थोड़ा सा सोचिए और इसको भी उसी पर्सपेक्टिव से सोचिए कि समझ लीजिए आप उसे एक JavaScript इंजन की तरह आप उसे रन कर रहे हैं अपने माइंड में, तो इसका आउटपुट आप क्या आ सकता है इसको समझने की कोशिश कीजिए। तो अगर मैं इसका आउटपुट रन करूंगा तो इसका आउटपुट आएगा रोहित वन सिक्स फोर। अब ऐसा क्यों आएगा ये, इसको भी समझते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसका जो आउटपुट आया वो आया रोहित वन सिक्स फोर। उसने यहाँ पर एडिशन क्यों नहीं परफॉर्म किया? उसने यहाँ पर वो ये भी तो यहाँ पर आउटपुट दे सकता था रोहित ट्वेंटी, पर उसने वैसा आउटपुट नहीं दिया, उसने रोहित वन सिक्स फोर दिया, बल्कि यहाँ पर उसने सिक्सटीन प्लस फोर को ट्वेंटी कर दिया और उसके बाद में उसे कॉन्केटेंट कर दिया रोहित के साथ में और आउटपुट दिया हमें ट्वेंटी रोहित। पर यहाँ पर क्यों नहीं किया? तो मैं वापस कह रहा हूँ, यहाँ पर भी वही JavaScript इंजन ने अपने तरीके से नहीं बल्कि डॉक्यूमेंटेशन के तरीके से काम किया है। ये JavaScript के लिमिटेशंस में से है। तो जब वो यहाँ पर हमारा जो इंजन आया, जो एग्जीक्यूशन प्लेटफॉर्म है, एग्जीक्यूशन इंजन यहाँ पर आया, उसने इसे रोहित को एज अ स्ट्रिंग काउंट कर लिया था। और जब उसे रोहित को उसने एज अ स्ट्रिंग काउंट कर लिया था तो उसके बाद के जो भी तरह के डेटा हो, भले फिर वो न्यूमेरिक हो, उनको वो न्यूमेरिक नहीं बल्कि स्ट्रिंग ही काउंट करेगा। तो इसलिए यहाँ पर जब सिक्सटीन आया तो उसने उसको भी न्यूमेरिक को कन्वर्ट किया स्ट्रिंग फॉर्मेट में समझ के, और यहाँ पर उसने सिक्सटीन को एज अ कॉन्करेंट किया और बाद में फोर को भी उसने ऐसे ही काउंट किया और यहाँ पर इसलिए उसका आउटपुट आया रोहित वन सिक्स फोर। ये एक स्पेशल केसेस में है जो आपको ध्यान रखना है, क्योंकि आपके बड़े बड़े जो भी आप डेवलपमेंट करेंगे तो उसके अंदर आपको इसका स्पेशल केस का रिलेटेड आपको आएगा, आपके दिमाग में इस चीज़ को आएगा कि वो क्या आउटपुट आ रहा है जो मेरे रिजल्ट को वेरी कर रहा है। तो वो ये सारे स्पेशल केस की मदद से होगा, क्योंकि JavaScript अलग तरीके से थोड़ा काम करता है।
ये उसमें से एक था। उसके बाद में एक और चीज़ है जो यहाँ पर वेरी हो जाती है। एग्जाम्पल में अगर मैं वापस से लेट एस पी थ्री को मैं यहाँ पर डिक्लेयर कर दूँ, अभी हाल के लिए मैं इसको कट करके यहाँ पर बाद में प्रिंट करता हूँ, और यहाँ पर मैं एस पी थ्री को रोहित नहीं बल्कि एक अलग तरह का स्ट्रिंग वैल्यू डिनोट करता हूँ, ठीक है, डिक्लेयर करता हूँ, और उसके बाद में इसे सेव किया तो इसका आउटपुट क्या आएगा? इसका आउटपुट आएगा श्याम। एक मिनट, अभी तो मैंने सिर्फ ये किया है इसीलिए आपको ऐसा दिख। तो देखिए इसका आउटपुट क्या आया, इसका आउटपुट आया सिर्फ श्याम, इसका आउटपुट ट्वेंटी रोहित ट्वेंटी नहीं आया या फिर Rohit one six one six four भी नहीं आया, इसका आउटपुट कुछ अलग आया। और इसका आउटपुट इसलिए अलग आया क्योंकि यहाँ पर डेटा ओवरराइड हुआ, समझ रहे हैं? मतलब अगर डेटा मल्टीपल बार अगर सेम वैल्यू डिक्लेयर हो जाती है कोई अलग तरीके, मतलब एक वेरिएबल पे मल्टीपल वैल्यूज डिक्लेयर हो जाती है अलग तरीके से, तो वो उसे ओवरराइड करता है। JavaScript में ये ओवरराइड का कंसेप्ट आता है। इसीलिए जब हमने यहाँ पर एस पी थ्री को डिक्लेयर किया श्याम, तो उसने जो ऊपर वाला जो वैल्यू था उसे वाइप आउट कर दिया और वो मेमोरी में न्यू वैल्यू अलोकेट कर दिया और वो था श्याम। इसलिए जब हमने एस पी थ्री को प्रिंट किया तो रोहित वन सिक्स फोर नहीं बल्कि श्याम वहाँ पर प्रिंट आया। तो ये अब मैं ये क्यों बता रहा हूँ, जैसे एग्जांपल इसका रियल लाइफ एप्लीकेशंस में समझते हैं। अगर फ्रंट एंड में किसी बंदे ने कोई वेरिएबल Variable डिक्लेयर किया और उसमें कोई वैल्यू डिक्लेयर की, पर अगर बैक एंड में उस बंदे को नहीं पता और वो वैल्यू Variable डिक्लेयर हो चुका है और वो अपना Variable यहाँ पर डिक्लेयर कर रहा है अलग से, तो वो ओवरराइड हो जाएगा। तो ये एक कंसेप्ट है जो हमें ध्यान रखना होता है। तो कभी-कभी यहाँ पर चीज़ें ओवरराइड भी होती है, तो उस चीज़ को भी हमें समझना है कि कैसे हम उसे ऑप्टिमाइजली यूज़ करेंगे। वे इसलिए हम लोग कहते हैं कि वेरिएबल्स को बहुत सोच समझ के डिक्लेयर करिए और जेन्युइनली उनको अच्छे तरीके से या फिर एसोसिएटली डिक्लेयर कीजिए जिस तरह का आप वैल्यू उसमें स्टोर करते हैं, वो कोडिंग स्टैंडर्ड को फॉलो करता है। तो ये था हमारा Data Types का। तो अभी जस्ट एक रिकैप कर लेता हूँ कि हमने इस वीडियो में क्या-क्या जाना है। तो हमने इस वीडियो में जाना है Data Types और Data Types का कुछ एग्जाम्पल। दो तरह के Data Types होते हैं। Data Types को इन सिंपल वर्ड्स समझते हैं तो Data Types तरह का एक Data Types एक सिंपल वे में अगर उसे समझे तो वो एक तरह का डेटा होता है जो हम वैल्यू स्टोर करते हैं Variable में, पर वो डेटा किस तरह का होता है वो दर्शाता है हमारा Datatype.
तो यहाँ पर एग्जांपल के लिए रोहित जो एक बंच ऑफ लेटर्स है, ये स्ट्रिंग का टाइप का डेटा है। 45 मार्क्स में जो स्टोर हुआ है वो न्यूमेरिक डेटा है। ट्रू जो डेटा इस करेक्ट में वो बुलियन टाइप का है। टेस्ट फोर अनडिफाइंड है, उसमें कोई वैल्यू डिफाइंड नहीं की है, बस उसे स्टोर कर दिया है, मेमोरी को उसे अलोकेट कर दिया है, तो वो अनडिफाइंड है। टेस्ट फाइव में नल है, मतलब उसमें वैल्यू है पर एम्प्टी वैल्यू है, और एम्प्टी वैल्यू को हम डिनोट करते हैं नल से। नम सिक्स बिग इंट के लिए, जब भी हमारे पास में कोई भी बड़ा डेटा हमें स्टोर करना है, मेमोरी में ऑप्टिमाइजली स्टोर करना है, तो बिग इंट का ही यूज़ करते हैं, ना कि नॉर्मल इंटीजर का, ना न्यूमेरिक का। और उसके बाद में हमने जाना कुछ स्पेशल केसेस कि कैसे अलग अलग वे में अलग अलग तरीके से Data Type कन्वर्ट हो जाता है जब उसे कुछ अलग तरह के ऑपरेशंस मिलते हैं। तो, तो ये था हमारा Data Types का, JavaScript में Data Types क्या होता है और कैसे काम करता है और उसके कुछ special cases. So I hope कि आपको इसको समझा होगा। आई रिक्वेस्ट यू कि प्लीज़ हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है जब आप हमें शेयर करते हो आपके, और आप अपने दूसरे दोस्तों को भी बताते हो, जिससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है। अगर आप उसमें लाइक और सब्सक्राइब करेंगे तो और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा फ्यूचर वीडियोस बनाने के लिए। तो प्लीज़ अगर आपको कुछ भी तरह का डाउट है तो आप उसमें कमेंट में लिखिए, कमेंट में शूट कीजिए अपने दो कोई भी तरह की क्वेरीज, हम उसे श्योरली आंसर करेंगे within two to three days. इस सीरीज़ को तो हम पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे और नेक्स्ट लेवल पे भी जाएंगे। और सून हमारे साथ में एक और नया सीरीज स्टार्ट होने वाला है, हम इसमें स्टार्ट करने वाले हैं, वो है एसक्यूएल मास्टरी के लिए। तो प्लीज़ उसे भी चेकआउट कीजिए अगर आपको वो स्किल भी सीखना हो तो। Thank you for your valuable time, have a nice day.